सब्सक्राइब कीजिए MS Jadoun YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल के अंदर इंटरनेट की स्पीड को दो गुना कर सकते हैं। दोस्तों आपके मोबाइल में इंटरनेट की स्पीड दो गुना बढ़ जाएगी और कभी भी कम नहीं होगी। आपको मैं दो ट्रिक बताऊँगा दोस्तों इस फ़ोन के अंदर। यदि आपने दोनों ट्रिक को यूज़ किया तो आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट की स्पीड दो गुना बढ़ जाएगी। और बहुत सिंपल सी ट्रिक है दोस्तों, आपको कुछ भी नहीं करना होता, बस मैं जैसे जैसे आपको बताऊँ वैसे वैसे आपको करना है। इससे पहले मैं आपसे कुछ छोटी सी रिक्वेस्ट भी करूँगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में इंटरनेट ट्रिक ज़रूर लिखें। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकन पर प्रेस कर दें, क्योंकि मैं ऐसी नई वीडियो लाता रहता हूँ जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ और आपको सबसे पहले उस ट्रिक के बारे में पता चल सके। तो दोस्तों अब आपको कुछ नहीं करना, आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, आप स्क्रीन पर आईडी भी देख सकते हैं, आपको यूजर नेम मिल जाएगा, आप इंस्टाग्राम पर सर्च करके मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब भी इंस्टाग्राम पर दे दूँगा। तो दोस्तों आपको क्या करना होता है, आपको सबसे पहले सेटिंग पे जाना होता है दोस्तों। तो आपको आपके मोबाइल के अंदर सेटिंग का ऐप होगा, जैसे कि ये सेटिंग का ऐप है, आप देख सकते हैं। तो आपको सेटिंग के ऐप पर जाना है, ये रहा सेटिंग का ऐप। हम सेटिंग के ऐप पर जाएँगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको कनेक्शंस का ऑप्शन दिखेगा या आपको इंटरनेट कनेक्शंस का ऑप्शन दिखेगा। तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क्स लिखा हुआ दिख रहा होगा। आपके मोबाइल में भी हो सकता है मोबाइल नेटवर्क्स ही हो, तो आपको मोबाइल नेटवर्क्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे आपको नेटवर्क मोड लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आपके मोबाइल के अंदर टू जी थ्री जी हो या थ्री जी ओनली हो या टू जी ओनली हो, तो आपको यहाँ पर L T E three G और टू जी ऑटो कनेक्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर ये कनेक्टेड है, तो आपको कुछ नहीं करना। एस एस पॉइंट नेम में आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पर एयरटेल एम एम एस और एयरटेल इंटरनेट है, तो आपको यहाँ पर एयरटेल इंटरनेट पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एयरटेल इंटरनेट लिखा हुआ दिखाई देगा। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना होता है, ये तो फर्स्ट ट्रिक है, सिंपल सी ट्रिक है। इसके बाद में आपको कुछ नहीं करना, आपको बैक में जाना है। बैक में जाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको वापस बैक में जाना है और दोस्तों नीचे जाएँगे आप तो यहाँ पर आपको एक डेवलपर ऑप्शंस का यहाँ पर फीचर दिखेगा, आप देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शंस का, तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो नीचे आप जाएँगे, तो नीचे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, आपको कुछ फीचर यहाँ पर दिखेंगे, जैसे कि अभी मैं आपको दिखाऊँगा, तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको विंडो एनिमेशन स्केल लिखा हुआ दिख रहा होगा तो इस पर क्लिक करना है। इसको यहाँ पर एनिमेशन स्केल 1.5x पर क्लिक कर देना है। ऐसे ही यहाँ पर ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल को यहाँ पर 1.5x एनिमेशन स्केल पर क्लिक कर देना है। एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल, इसको भी यहाँ पर एनिमेशन स्केल 1.5x पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ये काम तो कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखेगा। दोस्तों मैं अभी आपको ढूंढ के बता देता हूँ, आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, उस ऑप्शन को आपको इनेबल करना होगा। जैसे कि अभी मैं आपको यहाँ पर ढूंढ करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जब आप ये काम कर लेंगे उसके बाद में आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट की स्पीड दो गुना हो जाएगी। तो दोस्तों ये ऑप्शन यदि आप कर लेंगे इसके बाद में आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस यही काम करना होता है दोस्तों। यहाँ पर आपको एक फीचर और जैसे कि ये देख सकते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर नो बैकग्राउंड प्रोसेसेस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जब ये काम कर देंगे उसके बाद में आपके मोबाइल के अंदर इंटरनेट की स्पीड इतनी बढ़ जाएगी कि आप भी कहेंगे बा क्या ट्रिक बताइए। तो दोस्तों बहुत अच्छी ट्रिक है, आप एक बार इसको यूज करके देखिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।